दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's The News. Maharashtra में बीजेपी नेता Kirit somya के बेटे neel somya को लेकर अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता होगा कि संजय राउत ने अभी कुछ दिनों पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत के द्वारा जो Kirit somya है इनके ऊपर और साथ में ही इनके जो बेटे neel somya हैं इनके इनके ऊपर लगातार एक के बाद एक कई बड़े आरोप लगाए गए। पीएमसी बैंक में जो घोटाला हुआ है उसको लेकर neel somya के ऊपर एक के बाद एक कई बड़े आरोप लगाए गए और बोला गया, संजय राउत के द्वारा दावा किया गया कि इनको जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लेना चाहिए क्योंकि उस घोटाले में neel somya भी शामिल थे। अब इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जो neel somya हैं उन्होंने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है ईडी के द्वारा नवाब मलिक की गिरफ्तारी। नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद जैसे ही नवाब मलिक को ईडी की टीम गिरफ्तार ने गिरफ्तार किया है उसके बाद महाराष्ट्र की राजनीति काफ़ी ज़्यादा गर्मा चुकी है और साथ में ही अब कुछ भी हो सकता है ऐसा जो है बीजेपी नेताओं के द्वारा और साथ में ही शिवसेना के नेताओं के द्वारा दावा किया जा रहा है। अब इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए जो neel somya हैं उन्होंने जो है मुंबई हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है, जहां पर उनके द्वारा जो है एक अंतरिम प्रोटेक्शन की याचिका दाखिल की गई है, जहां पर उनके द्वारा याचिका दाखिल करते हुए रिक्वेस्ट किया गया है कोर्ट से कि अगर जो है uddhav thackeray गवर्नमेंट के द्वारा उनको जो है गिरफ्तार किया जाता है, यानी पुलिस के द्वारा अगर उनको गिरफ्तार किया जाता है तो गिरफ्तारी से बहत्तर घंटे पहले उनको जो है एक नोटिस दिया जाए कि वो जो है उनको गिरफ्तार करने वाले हैं, क्योंकि पीएमसी घोटाले में जैसा कि उनके ऊपर आरोप लगा लगाया गया है तो हो सकता है कि uddhav thackeray गवर्नमेंट जो है उनको आने वाले टाइम पे गिरफ्तार कर सकती है। तो वो चाहते हैं कि अगर उनकी गिरफ्तारी हो तो उससे बहत्तर घंटे पहले उनको एक नोटिस भेजा जाए जिससे कि वो अपने आप को बचा सकें, मतलब कि गिरफ्तारी से बचा सकें। बाय the way जो Kirit somya के बेटे neel somya हैं ये काफ़ी ज़्यादा डर इसलिए गए हैं क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले ही Kirit somya के द्वारा ये दावा किया गया था कि uddhav thackeray की तरफ से सीधे सीधे बोला गया है कि वो जो है अब Kirit somya और उनके फैमिली को जो है गिरफ्तार कर लें, मतलब कि पुलिस को ऑर्डर दिया गया है कि वो जल्द से जल्द उनको गिरफ्तार कर लें। इसी की वजह से अब जो है बीजेपी नेता Kirit somya के बेटे neel somya जो है पूरी तरह से डर गए हैं और उन्होंने जो है कोर्ट में एक याचिका दाखिल की है अपने आप को बचाने के लिए। अब देखते हैं इस पर कोर्ट के द्वारा जब सुनवाई की जाएगी, जैसा कि अभी अपडेट आ रहा है उसमें बताया जा रहा है कि अट्ठाईस तारीख को डेट लगी है, अट्ठाईस तारीख को इनके इस के, केस पे सुनवाई होगी और हो सकता है कि उसी दिन कंफर्म हो कि आखिरकार इनको जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए uddhav thackeray गवर्नमेंट की तो जो नवाब मलिक हैं इनकी गिरफ्तारी के बाद uddhav thackeray गवर्नमेंट में काफ़ी ज़्यादा हलचल मची हुई है और uddhav thackeray भी काफ़ी ज़्यादा गुस्से में लग रहे हैं। तो हो सकता है कि neel somya की गिरफ्तारी भी के भी चांसेस है अगर कोर्ट के द्वारा प्रोटेक्शन उनको ना प्रोवाइड किया गया तो। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।